जीएसटी को लेकर एक बड़ी जानकारी हम आपको दे दें। जीएसटी को लेकर आज आपको गुड News मिल सकती है, क्योंकि आज गुवाहाटी में जीएसटी काउंसिल की बैठक है। इसमें कई चीजों पर जीएसटी की दर कम करने पर फैसला हो सकता है। ये बैठक सुबह 11 बजे शुरू होगी और आपको बता दें, बैठक से पहले जीएसटी काउंसिल के चेयरमैन सुशील मोदी ने ABP News से एक्सक्लूसिव बातचीत भी की है। वो पूरी बातचीत हम आप तक पहुंचाएँगे, लेकिन उससे पहले इस खबर से जुड़ी बड़ी बातों के लिए आपको न्यूज रूम लेकर चलते हैं अमांद्रा के पास।
बिल्कुल नेहा, आज जीएसटी के मोर्चे पर मिल सकती है अच्छी खबर, क्योंकि आज एक बार फिर से होने जा रही है जीएसटी काउंसिल की बैठक। इस बैठक पर हमारी नजर रहेगी, लेकिन उससे पहले बड़ी बातें अपने दर्शकों को बताएँ। जीएसटी में क्या राहत मिलने की संभावना है? करीब 200 चीजों पर जीएसटी 28 से 18 फीसद तक हो सकता है। जो टॉप स्लैब है 28 फीसद, उसमें कम गिरावट आ सकती है। अब करीब 227 चीजों पर 28 फीसद जीएसटी लगता है, तो ये आइटम्स कम किए जा सकते हैं। घर बनाने के सामान पर जीएसटी 28 फीसद से 18 फीसद तक हो सकता है। इसके अलावा एसी रेस्टोरेंट में जीएसटी 18 फीसद से 12 फीसद तक हो सकता है। ये एक और बड़ी राहत मिलने जा रही है। जीएसटी जो कि 1 जुलाई को देश भर में लागू किया गया था, उसके बाद से ही दरों को लेकर के काफी आलोचना सरकार झेल रही है। आज बैठक होने जा रही है जीएसटी काउंसिल की। सैनिटरी के सामान सस्ते हो सकते हैं, 28 की जगह 18 फीसद जीएसटी संभव है कि इन सामानों पर लगाया जाए। वॉलपेपर, ये भी एक और अहम चीज जो घर बनाने में इस्तेमाल की जाती है, इस पर भी जीएसटी की दर कम हो सकती है, 28 फीसद। अभी ये टॉप स्लैब में आता है, इस पर 18 फीसद टैक्स की संभावना है। स्टेशनरी का सामान, ये भी सस्ता हो सकता है, जीएसटी की दर इसमें कम की जा सकती है, 10 फीसद की कमी आ सकती है। घड़ियां भी सस्ती हो सकती हैं, जीएसटी दरें कम की जा सकती हैं, 28 फीसद फिलहाल जीएसटी इन पर लगता है। खेल का सामान, इस पर भी 28 फीसद जीएसटी लगता है, ये 18 फीसद हो सकता है। आज होने वाली बैठक में इस फैसले पर मुहर लग सकती है। जीएसटी काउंसिल के जो चेयरमैन हैं सुशील मोदी, उन्होंने खुद इस बात के संकेत ABP News को दिए हैं कि कई ऐसे सामान हैं जिन पर जीएसटी की दरें कम की जा सकती हैं। 28 फीसद जो कि टॉप स्लैब है, उससे कई आइटम्स कम किए जा सकते हैं। 18 फीसद वाले स्लैब में इन सामानों को डाला जा सकता है। नेहा।
शुक्रिया आपका अमांद्रा। तो जनता के लिए गुड News आ सकती है जीएसटी के मोर्चे पर, जीएसटी को नई शक्ल मिल सकती है और उसे लेकर के जीएसटी काउंसिल के जो अध्यक्ष हैं सुशील मोदी, उन्होंने ABP News से खास बातचीत में क्या कहा, सुनिए।
जीएसटी काउंसिल की बैठक होने वाली है, इसमें आम लोगों को राहत की उम्मीद है, लेकिन क्या उन्हें राहत मिलेगी और कैसे? हमारे साथ बात करने के लिए हैं बिहार के उप मुख्यमंत्री और जीएसटी काउंसिल ग्रुप के चेयरमैन सुशील मोदी जी। मोदी जी, ये जो चार स्लैब बने हुए हैं, इसकी वजह से काफी नुकसान हो रहा है या बहुत मुश्किल में है, आम लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि इसका दाम ज़्यादा क्यों हो जा रहा है, इस पर 28 परसेंट क्यों है, किसी पर 12 परसेंट है, तो इस मुश्किल को आसान बनाने के लिए आप लोग क्या करने वाले हैं?
नहीं, देखिए, जो चार स्लैब, उसमें एक स्लैब 28 परसेंट का है, तो 28 परसेंट के स्लैब में लगभग दो वस्तुओं को शामिल किया गया है। तो अभी जो फिटमेंट कमेटी बनी उसने रिकमेंड किया और ऐसी उम्मीद है कि लगभग 70-80 परसेंट से ज़्यादा वस्तुएँ जो 28 परसेंट के स्लैब में है उसको घटाकर 18 परसेंट के स्लैब में लाया जा सकता है। अभी जीएसटी काउंसिल पर निर्भर करता है कि वो उनकी अनुशंसाओं को स्वीकार करती है, अस्वीकार करती है, लेकिन इस बात की पूरी संभावना है कि 28 परसेंट के स्लैब में आने वाली 70-80 परसेंट जो चीज़ें हैं वो 18 परसेंट के स्लैब में आ जाए।
आपको क्या लगता है कि ये जो स्लैब हैं इसमें कौन सी ऐसी वस्तुएँ हैं जो ज़रूरी सामान है, जो ज़रूरत के सामान है, उसमें कम होने चाहिए थी, लेकिन उसको पहले ही से ही ज़्यादा में रख दिया गया?
नहीं, 28 परसेंट वाले में बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसको और कम करने के बारे में विचार चल रहा है और जिसमें खास करके अब जैसे प्लाईवुड है, बहुत सारे गृह निर्माण की वस्तुएँ हैं, जैसे सैनिटरी फिटिंग्स के जो सारे सामान होते हैं, हार्डवेयर के सामान है, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो 28 परसेंट के स्लैब में है और जिनको घटाकर 18 परसेंट के स्लैब में, और खास करके जो सीमेंट है, पहले भी सीमेंट पर 28 परसेंट से ज़्यादा का टैक्स था, अभी भी उसको 28 परसेंट में रखने के बारे में फिटमेंट कमेटी ने अनुशंसा, अनुशंसा की है। लेकिन पेंट है, वार्निश है, डिजिटल कैमरा है, डिजिटल घड़ी, ऐसे अनेक चीज़ें हैं जिनको अभी 28 परसेंट में रखा जाएगा, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि 70-80 परसेंट चीज़ें जो हैं।
क्या आपको लगता है कि चार स्लैब की ज़रूरत नहीं है, तीन स्लैब ही काफ़ी हो सकता है?
नहीं, देखिए, आज ये कहना उचित नहीं होगा, क्योंकि अगर केवल तीन स्लैब रखा जाएगा तो काफ़ी बड़ा नुकसान केंद्र राज्यों को हो जाएगा। अगर इन्हीं जो 18 28 के स्लैब में जिन चीज़ों को बाहर निकालने की बात हो रही है, उनसे ही करीब सोलह हजार करोड़ रुपए का नुकसान होगा।
कॉम्पोजिट स्कीम के बारे में क्या आप लोगों का विचार है, क्या करने वाले हैं उस पर?
देखिए, जो छोटे करदाता हैं जिनकी संख्या लगभग 90 प्रतिशत है और जिनसे राजस्व केवल पाँच से सात प्रतिशत मिलता है, उन छोटे करदाताओं को और राहत देने का विचार है। और हम लोग का जो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स है उसकी जो अनुशंसा है कि जो एक करोड़ जो कंपोजिट स्कीम की सीमा इसको बढ़ाकर और डेढ़ करोड़ कर दिया जाए, और वो चाहे कंपोजिट हो, मैन्युफैक्चरर हो या जो रेस्टोरेंट से जुड़े लोग हों, तो सबों का भी जहाँ एक, दो और पाँच प्रतिशत टैक्स लगता है, उस सबों को एक प्रतिशत कर दिया जाए। जो कंपोजिशन के डीलर हैं उनको अंतर्राज्य बिक्री करने की सुविधा दी जाए। साथ ही साथ जो एच एस एन कोड है, जो रिटर्न है, जो इनवॉइस मैचिंग की जो पद्धति है, उसका और सरलीकरण किया जाए। यानी कुल मिलाकर जो सरलीकरण है उसकी ओर बढ़ने का प्रयास हो रहा है कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो पहली बार लोगों को करना पड़ रहा है, उसमें कुछ और उसका ज़्यादा से ज़्यादा सरलीकरण कैसे हो सकता है।
रिटर्न को लेकर के क्या उसे भी आसान बनाने के लिए इस बार कुछ उपाय आप लोग करने वाले हैं?
हम कह रहे हैं कि रिटर्न को भी और कैसे सरल किया सकता है। एक कमेटी भी बनी हुई है जो रिटर्न के सरलीकरण पर काम कर रही है, खास करके जिन लोगों का की कोई कर देयता नहीं बनती है, उनको भी वो सारे कॉलम भरने पड़ते हैं जिनकी कर देयता बनती है, तो उनके लिए फॉर्म को और सरल किया जा सकता है। तो इसलिए कुल मिलाकर जो प्रक्रिया है, जो प्रोसेस है, जो प्रोसीजर है, उसका और अधिक सरलीकरण किया जा सके, इस दिशा में जीएसटी काउंसिल काम कर रही है।
आखिरी सवाल ये है कि हिमाचल में चुनाव है, हो रहा है और गुजरात में भी, तो इस जीएसटी काउंसिल की जो बैठक के बाद नतीजे आएंगे, जो भी आप लोग ऐलान करेंगे, उसका क्या असर इन चुनावों पर भी पड़ेगा या चुनाव आयोग आपको लगता है कि इसके लिए कुछ कह सकता है?
नहीं, देखिए, जीएसटी काउंसिल की बैठक का न कोई गुजरात के चुनाव से संबंध है, न हिमाचल के चुनाव से संबंध है। हिमाचल का चुनाव तो पूरा हो चुका है, क्योंकि देश के सभी राज्यों के लोग वहां बैठते हैं और जो मुद्दे हैं वो किसी एक राज्य का नहीं है। देश के सभी राज्यों के छोटे करदाताओं को रिटर्न फाइल करने में कठिनाइयां आ रही हैं, उनको दिक्कतें हो रही हैं। तो आखिर में अगर जीएसटी काउंसिल बैठ रही है तो उन सारी चीज़ों पर विचार करेगी। तो इसका कोई गुजरात या हिमाचल के चुनाव से संबंध नहीं है, न उनको ध्यान में रखकर कोई निर्णय लिया जाता है या लिया जाएगा।
इसका फायदा मिल सकता है गुजरात चुनाव में?
नहीं, देखिए, फायदा तो पूरे देश को मिलेगा। ये तो पूरे देश के क्या बिहार के जो करदाता हैं या जो कर्नाटक के हैं या आंध्र के हैं, और ये सभी राज्यों की जो मांग है, ये सभी राज्यों का जो सुझाव है, उसी के आधार पर कोई निर्णय लिया जाता है। और जो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स हैं उसमें कांग्रेस शासित राज्य के भी मंत्री हैं, बीजेपी शासित राज्य के भी मंत्री हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस के भी मंत्री हैं। तो इसलिए ये जो जीएसटी काउंसिल है, ये राजनीति से ऊपर उठकर अपने पे राज्यों के हित में और देश के हित में और करदाताओं के हित में निर्णय लेती है कि राज्य और दे और केंद्र के खजाने में राजस्व भी आता रहे और पूरी प्रक्रिया को ज्यादा से ज्यादा और सरल किया जा सके।
जीएसटी काउंसिल की बैठक हो रही है, जाहिर है बहुत सारे निर्णय लिए जाएंगे जिससे आम आदमी और छोटे कारोबारियों को भी फायदा पहुंचेगा। लेकिन सबसे अहम बात है कि जीएसटी लागू होने के बाद लगातार समीक्षाएं की जा रही हैं, बैठकें जा रही हैं, ताकि आम लोगों तक जीएसटी का फायदा जरूर पहुंचे।
तो आपने देखा किस तरह से 200 रोजमर्रा के काम की जो आपकी चीजें हैं उन पर आपको गुड न्यूज मिल सकती है। 28 से 18 के स्लैब में जीएसटी उन पर लगाने को लेकर आज शाम 6 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस में घोषणा हो सकती है।
ये है ABP News आपको रखे आगे।